नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Bano Apna Finance Minister में। और, अ, कल बजट है, लेकिन बजट से पहले क्या-क्या उम्मीदें हैं, अ, निवेश जगत के तमाम दिग्गजों की, आज इस पेशकश में हमारा फोकस इसी पर होगा। और, अ, चलिए चर्चा की शुरुआत करते हैं और हमारे साथ, अ, Kotak AMC के MD और CEO Nilesh Shah भी जुड़ चुके हैं इस खास पेशकश में और उनसे जानेंगे हम कि, अ, बजट में बाजार के लिहाज से नहीं ही बल्कि, अ, इंडस्ट्री, म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री के लिहाज से और ख़ास तौर से, अ, एक आम टैक्स पेयर होने के लिहाज से उनकी क्या-क्या उम्मीदें हैं वित्त मंत्री साहिबा से। तो नीलेश सर, आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारी इस खास पेशकश में। अ, तो चलिए, जिस तरह से हमने देखा है कि सरकार का फॉर्मेशन हुआ है, यहाँ पर, अ, अ, ब्रॉडर पॉलिसी और रिफॉर्म्स की जो झड़ी है वो तो कंटिन्यू रहने की ही, अ, बातचीत समझ में आ रही है, लेकिन, अ, आपके मुताबिक किन-किन मुद्दों पर अब ऐलान होना ज़रूरी हो जाएगा? आपका फोकस, आपके मुताबिक एक्चुअली फोकस बजट में किन-किन चीज़ों पर होना चाहिए, शुरुआत इसी से करते हैं।
सो, इस बजट में इस वक्त हमारे पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज है। एक, आरबीआई ने पिछले साल के मुताबिक 1,23,000 करोड़ का डिविडेंड ज्यादा दिया है। टैक्स बुयोएंसी काफी अच्छी है, तो वहां पे भी 20 से 25,000 करोड़ एक्स्ट्रा कलेक्शन हो पाएगा। मार्केट में जबरदस्त तेजी है, पीएसयू कंपनी के दाम और वैल्यूएशन बहुत ऊपर है। इस वक्त आप अगर डाइवेस्टमेंट करें तो एक डेढ़ लाख करोड़ का डाइवेस्टमेंट करना कोई बड़ी बात नहीं होगी। इन सारे आंकड़ों को आप जमा करिए, 1,23,000 करोड़ आरबीआई का एडिशनल डिविडेंड, 25 से 30,000 करोड़ की टैक्स में बुयोएंसी और 1 से 1.5 लाख करोड़ का डाइवेस्टमेंट। सरकार के पास अब अपॉर्चुनिटी है इस पैसों का सही तरीके से इस्तेमाल करना। इलेक्शन के पहले वोट ऑन अकाउंट में उन्होंने एक त्रिवेणी संगम अचीव किया था, 5.1% फिस्कल डेफिसिट करके फिस्कल प्रूडेंस का रास्ता इख्तियार किया। रेटिंग एजेंसीज ने उसकी बदौलत हमारे आउटलुक को पॉजिटिव किया। दूसरा, इंफ्रास्ट्रक्चर निवेश के ऊपर जोर लगाया, 11 लाख करोड़ से ज्यादा के निवेश की बात हुई थी। और तीसरा, ग्रोथ को बढ़ावा देने के लिए उन्होंने कुछ कदम उठाए। अब इनके साथ-साथ वोट ऑन अकाउंट प्लस जो बजट आएगा उसमें एक बॉटम एंड ऑफ पिरामिड के कंजम्पशन को सपोर्ट करने के लिए कुछ करना चाहिए, चाहे मनरेगा में अलोकेशन बढ़ाए, चाहे प्रधानमंत्री आवास योजना में अलोकेशन बढ़ाए, या फिर मध्यम वर्ग के लोगों को मदद करने के लिए टैक्स में कुछ रियायत दे।
मेरे हिसाब से ये बजट वोट ऑन अकाउंट के बेहतर काम को आगे ले जा सकता है, बिकॉज इस वक्त हमारे पास काफी ज्यादा रिसोर्सेज अवेलेबल हैं।
बिल्कुल Nilesh Shah, जैसे कि हम सब जानते हैं कि एक कंजम्पशन को लेकर बहुत तवज्जो दिया जा सकता है और इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि बॉटम ऑफ द पिरामिड, जो लो एंड ऑफ द पिरामिड है, अ, उसको फोकस में रखा जाए, उस पर ध्यान दिया जाए, जो कि हो सकता है सरकार की मंशा भी हो, जैसे कि हम सब कयास लगाकर ही बैठे हुए हैं। लेकिन उसके अलावा इसमें भी ऐसे कौन से ऐलान हैं या कौन से ऐसी नई तरह की स्कीमें हैं, पॉलिसी, अ, या योजना का पहलू है जो आपके मुताबिक इंट्रोड्यूस हो जाना चाहिए?
अनडाउटेबली एक कहावत है, किसी को आप फिश दो, उसकी जगह पे फिशिंग करना सिखा दो तो वो पूरी जिंदगी खुद के पैरों पे चल पाएगा। सेम चीज आज education and skill related work की है। हमारे यहाँ पे एजुकेशन और स्किल, ये दोनों चीजों की बहुत ज्यादा जरूरत है। इस बजट में हम उम्मीद कर सकते हैं कि कुछ पैसा स्किलिंग रिलेटेड वर्क में दिया जाएगा। नॉर्थ ईस्ट में जब हमने जापानीज कल्चर एंड लैंग्वेज वाले इंस्टीट्यूट खोले तो वहां से लोग जापान में ब्लू कॉलर वर्क के लिए जा पाए। इसी तरह हमें दुनिया को स्किल्ड वर्कफोर्स देने के लिए कई कदम उठाने चाहिए। एक जो चैलेंज हमारे लिए है वो हेल्थ केयर की है। अगेन, हम दुनिया में सबसे कम कीमत वाली और अच्छी क्वालिटी वाली हेल्थ केयर प्रदान कर सकते हैं। हमारे ही देश में हेल्थ केयर की समस्या है। कैसे इस बजट में हम हेल्थ केयर इंडस्ट्री को इतना बढ़ावा दे कि टेक इंडस्ट्री की तरह अपने देश का तो काम करे, बट दुनिया की प्रॉब्लम्स का भी निराकरण करे। सो एजुकेशन एंड हेल्थ, ये दो सेक्टर ऐसे हैं जहां पे इस बजट में कई कदम उठाए जा सकते हैं।
बिल्कुल, अ, मैं थोड़ा सा हाउसिंग सेक्टर पर भी आपका फोकस आना चाहती हूँ, क्योंकि हम यहाँ हाउसिंग फॉर ऑल की बात कर रहे हैं और, अ, जिस तरह से हमने देखा है कि 2024 में एक नया उच्चतम स्तर real estate as a sector, अ, पहुँचता हुआ हमने देखा है। सरकार का फोकस, अ, अ, अफोर्डेबल हाउसिंग पर रहने की संभावना है और उस पर ऑलरेडी सरकार ने अपनी मंशा भी बता दी है। लेकिन उसके अलावा अगर हम सिंगल विंडो क्लियरेंस की बात करें, होम बायर्स इंटरेस्ट को और, अ, ज़्यादा एक्सपैंड करने की बात करें, आपके मुताबिक कौन-कौन से ऐसे अहम ऐलान हैं जो, अ, इस सेक्टर की ग्रोथ को ध्यान में रखते हुए उसको और एक्सपैंड करने के नज़रिए से इम्पोर्टेंट होंगे?
सो हाउसिंग एक ऐसा क्षेत्र है जहां पे लोकल, स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट तीनों ने मिलके साथ में काम करना पड़ेगा। सरकार हाउसिंग लोन के रिपेमेंट या ब्याज के ऊपर कुछ टैक्स कंसेशन बढ़ा सकती है। सरकार प्रधानमंत्री आवास योजना जैसी स्कीम में ज्यादा पैसे अलोकेट कर सकता है, लेकिन अल्टीमेटली हाउसिंग तो ग्राउंड पे खड़ा होगा। लोकल रेगुलेशंस को सिंप्लीफाई होना जरूरी है। आज अगर एक एकड़ का प्लॉट है तो बिल्डर ए उसके ऊपर चालीस हजार स्क्वायर फुट का काम करेगा, बिल्डर बी वहां पे चार लाख स्क्वायर फुट का भी काम कर सकता है। जब इस प्रकार के डिफरेंस होंगे एग्जीक्यूशन में तो ऑब्वियसली उस सेक्टर की ग्रोथ को बढ़ावा नहीं मिलता। सो, सबसे पहले जैसे हमने रेरा जैसा कानून बनाया जिसने रियल एस्टेट सेक्टर में गवर्नेंस ला दी, वैसे ही अब हमें सेंट्रल, स्टेट और लोकल तीनों एक साथ मिलके कैसे कंस्ट्रक्शन सेक्टर को, हाउसिंग सेक्टर को बढ़ावा दे सके थ्रू ईज ऑफ कंस्ट्रक्शन या ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, वो मेरे हिसाब से सबसे क्रिटिकल है। बजट के स्टेप्स के उपरांत बजट के बाहर भी हाउसिंग की ease of doing construction and business बढ़ाना बहुत जरूरी है।
टैक्स स्ट्रक्चर का सिंप्लीफिकेशन मेरे ख्याल से हमेशा से रडार पे रहा है मांगों की, और अब तो नया टैक्स रिजीम भी है जहां पर हम देख रहे हैं कि साठ परसेंट तक ऑनबोर्डिंग हो चुकी है। तो कैसे इसको और अट्रैक्टिव बनाया जा चुका बनाया जा सकता है, किस तरह के ऐलान वहाँ पर जो है हमें सुनने को मिल सकते हैं, क्योंकि टैक्स पेयर फ्रेंडली बनाना उसे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। भले ही सिक्सटी परसेंट ऑनबोर्डिंग हो गई है और भले ही ये उस बात को इशारा है कि आपका जो ओल्ड टैक्स स्ट्रक्चर है वो शायद फेड आउट हो रहा है, लेकिन कुछ बुनियादी बेनिफिट्स जैसे कि हम इंश्योरेंस की बात करें, होम बायर्स के बेनिफिट्स की बात करें, क्या इन सबको नए टैक्स रिजीम में जोड़ना ज़रूरी हो गया है? क्या इस तरह के ऐलान अगर मुमकिन हो जाते हैं तो नए टैक्स स्ट्रक्चर को लेकर या जो अट्रैक्टिवनेस है वो थोड़ी सी और बढ़ती हुई हम देखेंगे?
सो, कविता, सबसे ज्यादा जरूरी है लोगों को फाइनेंशियल नॉलेज या फाइनेंशियल अवेयरनेस प्राप्त कराना। हमारे स्कूल करिकुलम में, कॉलेज करिकुलम में फाइनेंस की बातें उतनी टच नहीं होती जितनी होनी चाहिए। एक आपको छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं। हम सबने जब अपनी कारकिर्दी की शुरुआत की तो पब्लिक प्रोविडेंट फंड को अपना लिया। वहां पे टैक्स फ्री इनकम मिलती थी, लंबे समय के लिए निवेश कर सकते थे, लोगों ने वहां पे पैसा लगाया। नाउ इतिहास ये गवाह है कि लंबी अवधि का पैसा इक्विटी में लगाना चाहिए, डेट में नहीं। लेकिन सरकार ने टैक्स इंसेंटिव लंबी अवधि के डेट को दे दिया।
आज अगर हम कंपेयर करें पिछले 25 साल के रिटर्न का, एक पीपीएफ अकाउंट जिसने टैक्स फ्री रिटर्न दिया वर्सेस एक ordinary equity link saving scheme जिसमें टैक्सेबल रिटर्न मिला, दोनों के टैक्स एडवांटेज 80C के सेम थे, डेढ़ लाख, डेढ़ लाख रुपए की आपको एग्जम्पशन मिलती थी। बट पिछले 25 साल की एसआईपी पीपीएफ में आपको तकरीबन 1.07 करोड़ टैक्स फ्री देंगी। वही पैसा ईएलएसएस में जब हमने लास्ट कैलकुलेट किया था तकरीबन 4.40 करोड़ था टैक्सेबल। टैक्स डिडक्ट करने के बाद भी 3 करोड़ रुपए का वहां पे ज्यादा आउट इनकम इन्वेस्टर को होती। सो जब हम इंसेंटिव देते हैं हमें सही हैबिट के लिए इंसेंटिव देना चाहिए। अगर आप लंबी अवधि के लिए निवेश करते हैं तो उसे इक्विटी की तरफ मुख, मुख करिए, अगर शॉर्ट टर्म है तो डेट की तरफ करिए। हमारे टैक्स इंसेंटिव ने एक नॉन लेवल प्लेइंग फील्ड खड़ा कर दिया है। तो इस चीज को हमें सुधारने के लिए ये करना है, एक सेबी ने जैसे म्यूचुअल फंड सही है करके इन्वेस्टर अवेयरनेस प्रोग्राम चलाया, पिछले 10 साल में हमारी एयूएम 6 गुनी बढ़ी, इन निवेशकों की संख्या उससे ज्यादा बढ़ी और लोगों ने पैसे बनाए। सरकार को भी जनधन की तरह एक जन निवेश योजना बनानी चाहिए ताकि लोगों को सही सलाह मिल पाए, सही एजुकेशन मिल पाए। और फिर ये जो टैक्सेशन की वजह से नॉन लेवल प्लेइंग फील्ड खड़ा हुआ है म्यूचुअल फंड्स में, इंश्योरेंस में, बैंकिंग में, एनपीएस में, वो ठीक कर देना चाहिए। इंसेंटिव लंबी अवधि के लिए, लंबी अवधि के निवेश के लिए मिलना चाहिए। शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग स्पेकुलेशन को डिस्करेज करना चाहिए। 2 करोड़ से ज्यादा भारतीयों ने 2 लाख करोड़ से ज्यादा पैसा पॉन्जी स्कीम में लगाया है। हर साल ये नंबर बढ़ता जाता है। इन सारे लोगों को हमें सही राह पे लाना बहुत जरूरी है।
चलिए आखिरी सवाल आपसे पूछना चाहेंगे, वो है Mutual Fund Industry के ग्रोथ को लेकर। तो क्लियरली यहाँ पर एम्फी ने लगभग 16 पॉइंट प्रपोजल भी अपना पेश कर दिया है। अब ऐसे में अगर हम ओवरऑल कैपिटल गेन्स पैरिटी की बात करें तो उसको लेकर किस तरह की मांग है, ओवरऑल ट्रीटमेंट टैक्स स्ट्रक्चर का अक्रॉस एसेट क्लासेस, उसमें पैरिटी को लेकर डिमांड हो रही है, इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट्स के दायरे को बढ़ाने को लेकर मांग हो रही है, और रिटेल पार्टिसिपेशन जिस तरह से हम बढ़ता हुआ देख रहे हैं नीलेश सर, कितना अहम है कि थोड़ा सा और तरजीह दिया जाए इस पूरे सेक्टर को, और किस तरह से रिटेल इन्वेस्टर्स को बढ़ावा देने के लिए ऐलान होने की संभावना हो सकती है?
सो, हमारी तो, हमारा तो एक ही निवेदन है वित्त मंत्री से, आप इतना बढ़िया काम कर रही है और हमें उसका बेनिफिट मिल रहा है। जिस बखूबी से आपने भारतीय इकोनॉमी को इस ग्लोबल वॉलेटिलिटी में नेविगेट किया है, वही बस आप आगे भी करते रहिए। फिस्कल प्रूडेंस का पाथ छोड़िए मत। इससे आगे चल के हमें रेटिंग अपग्रेड मिल सकता है। रेटिंग एजेंसी जो भूली, भूल गई है, गुम हो गई है, वो शाम को घर लौट आएगी। दूसरा, निवेश के ऊपर ध्यान दीजिए। इंफ्रास्ट्रक्चर निवेश, पिछले 10 सालों में भारत ने उतना इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा किया है जितना 2013 में था। उसी को और बढ़ावा देना है, बिकॉज अभी भी हमें कई क्षेत्र ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर के जैसे अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर, वहां पे लंबी मंजिल तय करनी है। और तीसरा, bottom of pyramid rural India, यहाँ पे कंजम्पशन को बढ़ावा देना जरूरी है ताकि ये ग्रोथ की साइकिल लंबी चलती रहे। तो आपने जो काम किया है बस उसी को आगे चलाते रहिए। और आज भगवान की मेहरबानी से एक ऐसा मौका मिला है आरबीआई डिविडेंड से, टैक्स बीओएनसी से और डाइवेस्टमेंट से कि आपके पास रिसोर्सेज की कमी नहीं है। तो इस रिसोर्सेज का पहले की तरह सदुपयोग करिए।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने समय निकाला और कल अहम Budget में क्या कुछ पिटारे से निकल कर आता है वित्त मंत्री साहिबा की, इस पर सभी की नजर रहेंगी। बहरहाल आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने समय दिया।
Budget पर यानी 23 जुलाई को सजेगा ट्रेडिंग अखाड़ा। धुरंधर एक्सपर्ट सिखाएंगे कमाई के सभी दांव पेच।